Love infinite channel में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। तो आज हम बात करेंगे कि क्या अचानक से आपको एंजल नंबर दिखने बंद हो गए हैं? ये सवाल पूछा है अरुबी ने। तो इनका सवाल ले लेते हैं। अच्छा सवाल है क्योंकि बहुत लोग एंजल नंबर्स देखना बंद हो जाते हैं उनके साथ, तो उन्हें लगता है कि शायद एंजल्स हमसे नाराज़ हो गए हैं, यूनिवर्स हमारे साथ अलाइन नहीं है, यूनिवर्स हमारे लिए गाइड नहीं कर रहे हैं, हम शायद मिसगाइडेड हो रहे हैं, हमसे शायद कोई गलती हो गई है। अगर आप ऐसा सोचने लगते हैं where is my angelic guidance, तो फिर आपके लिए ये वीडियो आपके लिए ही है। What does it mean when you stop seeing angel numbers? और ये सवाल अरुबी जी का है। Thank you so much. आगे मैं जवाब देने जा रही हूँ कि ऐसे कौन से सेवन रीज़न हैं कि आपको एंजल नंबर्स दिखना ऑलमोस्ट बंद हो जाता है। पहली बात तो यह है कि you have received your manifestation. अगर आपने कुछ ईश्वर से मांगा था और वो पूरा होने लग गया है तो इट मीन्स अब एंजल्स दूसरों के लिए हेल्प करने लग गए हैं। सारी ज़िंदगी आप ही के साथ रहेंगे क्या? <laughs> मजाक कर रही हूँ, रहेंगे, हमेशा रहेंगे, आपको सही गाइडेंस देंगे, बट थोड़ा थोड़ा रेस्ट एंजल्स को भी ज़रूरी है। या फिर ये कहें कि you have received what you want, जो आप चाहते थे आपको वो मिल चुका है। अगर ऐसा है तो वो एंजल नंबर आपको दिखना थोड़ा सा कम हो जाता है या बंद हो जाता है। तो अपने ट्रैक पर लगातार चलते रहें, keep on track. Number two, क्या रीज़न है कि आपको एंजेलिक नंबर्स दिखने बंद हो गए हैं? You have learn your lessons. आपने अपने सबक सीख लिए हैं ज़िंदगी के, बहुत रोए हैं, बहुत तड़पे हैं, बहुत तकलीफ हुई है, तो सीखा ना है। अगर कई बार गिरे हैं तो कुछ सीखा ही ना। जैसे टूडलर कई बार चलता है, उठता है, फिर गिरता है, लेकिन वो सीख जाता है कि अब मुझे कदम किस तरह से रखना है। उसी तरह से अगर आपने अपने लेसन सीख लिए हैं तो आपको नंबर्स दिखने कम हो जाते हैं। और अगर नहीं तो इसका साइन ये है कि अभी आपको लेसन सीखना बाकी है, तो पहले एक लेसन सीखें, उसके बाद आगे बढ़ें, कुछ नया अपने आप को चेंज करें, उसके बाद एंजल नंबर्स दिखने फिर से शुरू हो जाते हैं। नंबर थ्री रीज़न ये है कि आपको there are other signs to consider, कि मतलब कुछ अलग आप कंसिडर कर रहे हैं। कीप मैनिफेस्टेशन। आप, आप अगर कुछ, जैसे समटाइम ये होता है ना कि ये भी चाहिए, वो भी चाहिए, वो भी चाहिए, मैं तो बिल्कुल ही खाली हूँ, मेरा कप बिल्कुल खाली है, अब मुझे इस कप को फुल करना है, तो ये भी चाहिए वो भी चाहिए, बहुत ज़्यादा होता है तो एंजल्स भी कंफ्यूज हो जाते हैं। इसलिए वन टाइम में एक ही चीज़ मांगे, एक चीज़ मैनिफेस्ट करें बड़े अच्छे से, शिद्दत से, तो वो ज़रूर पूरी होती है। मैं तो यही कहूँगी कि ड्रीम जर्नल भी लिखना शुरू करें। जो भी आपने ड्रीम देखा है उसे याद याद रहता है आपको तो बहुत अच्छी बात है, लेकिन लिख कर रखेंगे तो आपको बहुत ही ज़्यादा सुविधा होगी। नंबर फोर्थ रीज़न यही है कि आपको एंजल नंबर दिखना बंद हो गया है या कम हो गया है, वो यही है कि your path is changing. आप अपने पाथ को चेंज कर रहे हैं, जो कि अब तक आप मांगते थे वो चीज़ आपने मांगनी छोड़ दी है। जैसे कि ट्विन फ्लेम जर्नी का ही उदाहरण ले लें, आप कहेंगे कि मुझे तो डीएम की चाह है, वो एक बार रिकन्सिलेट तो करें, एक बार तो फ़ोन आए, एक बार तो फ़ोन आए, या आप बार बार मैनिफेस्ट कर रहे थे, है ना, यूनिवर्स से बार बार मांग रहे थे एक बार फ़ोन आ जाए, एक बार नहीं आया ना तो आपने कहा कि बस ठीक है, या एक बार आया लेकिन उन्होंने आपको ज़बरदस्त तरीके से धो डाला या ब्लेम कर दिया, तो फिर आप सोच रहे हैं कि ठीक है रहने दो, मुझे अपने ऊपर काम करना है, मुझे डीएम के पीछे नहीं भागना है, यानी कि आपने अपनी पर्सपेक्टिव, अपने रास्ते को बदल लिया है, तो तब भी आपको एंजल नंबर दिखने कम हो जाते हैं या बंद हो जाते हैं। फिफ्थ साइन, फिफ्थ रीज़न ये है कि यू आर बीइंग इम्पेशेंट. कई बार क्या होता है कि बहुत इम्पेशेंट हो जाते हैं, मेरा रीयूनियन कब होगा, कब डेट आएगी, कब वो सब कुछ होगा जब जो मैं चाहूँगी, अच्छा समय कब आएगा, कब आएगा, कब मिलेंगे, कब बैठेंगे, कब बात होगी, कब अच्छा समय शुरू होगा। जब कब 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 शुरू हो जाता है ना, हम टाइम का वेट करने लगते हैं और प्रेजेंट को भूलकर वो कर्म करना छोड़ देते हैं, तब जब आप इतने ज़्यादा इम्पेशेंट हो जाते हैं तब भी एंजल नंबर दिखना कम हो जाता है। नंबर सिक्स रीज़न ये है कि अब आपको वो सारी चीज़ों की ज़रूरत नहीं है। जैसे sometime you no longer need them, them means angel numbers. अब आपको एंजल नंबर्स की इतनी ज़रूरत नहीं है क्योंकि आपको एंजल्स नंबर्स ने ही या उनकी गाइडेंस ने ही आपको आगे बढ़ाया है और अब आप सोच रहे हैं कि यस, एक मुकाम तक मैं पहुंच गया हूं या पहुंच गई हूं, अब मुझे ये कर्म करना है, मुझे बहुत ज़्यादा एंजल नंबर्स को भी चेज़ नहीं करना है, मुझे किसी को चेज़ नहीं करना है, मैं इस जीवन में आया हूँ, आई हूँ, मुझे प्रॉपर काम करना है, जो मुझे यूनिवर्स के थ्रू स्पिरिचुअल डाउनलोड्स हुए हैं वो करना है, अपने लिए और सोसाइटी के लिए, जो कर सके, जिस भी वे से कर सकें, जितना भी ज्ञान है उस तरीके से दे सकें, ठीक है। और इट मीन्स डिफ़िकल्ट टाइम अगर आपके पास है या अभी जस्ट ब्रेकअप हुआ है या आपका कोई पेट ख़त्म हुआ है, इस वजह से भी आपको एंजल्स नंबर दिखने थोड़े कम हो जाते हैं। नंबर सेवन रीज़न मैं आपको यही बताऊंगी कि you are not out of alignment. अगर आपको ये लगता है कि आप अलाइनमेंट से अलग हो गए हैं, यानी कि यूनिवर्स से नहीं जुड़ पा रहे हैं, तो इट मीन्स आपका ये टाइम है ये कि आप डबल चेक करें अपने थॉट को। आपको एंजल्स नंबर्स जो कम दिखने शुरू हुए हैं, अपने थॉट को डबल चेक करने की ज़रूरत है, यानी कि what I am eating, what is the time of rest, ये सारी चीज़ें आपको देखनी है कि मेडिटेशन का कितना टाइम मैं दे रहा हूँ या दे रही हूँ, how to balance my divine feminine and divine masculine energy into myself, not the body. तो just be ready to receive, just be ready to receive जो भी आप चाहते हैं। And good luck, thank you so much.